जी welcome back. एक दफ़ा फिर खुशामदीद कहते हैं। आप ये सोच रहे होंगे कि मैं इधर से उठ के यहाँ पे क्यों आ गई हूँ। क्यों? क्योंकि जब आपके घरों में आपकी सहेलियाँ आती हैं और आप उनसे बात करते हैं तो इतनी दूर बैठ के थोड़ी करते हैं। वो जो ऐसे मेहमान होते हैं जिनसे मोतबर तरीके से बात करनी होती है उनसे ज़रा दूर बैठ के। तो ये मेरी जो सहेली बनी है इस शो के थ्रू, उनके पास बैठ के मैंने सोचा कि आज इनसे बात की जाए। अच्छा फ़राह, आपकी ज़िंदगी तमाम लोगों से हट के ज़िंदगी आपने गुजारी, ठीक है। आप बिल्कुल छो, छोटी क्या, अभी आप पैदा ही हुई थी तो आपकी अम्मी का साथ जो है वो आपसे छूट गया, उनका इंतकाल हो गया।
जी।
और फिर उसके बाद आपकी नानी ने आपकी परवरिश की आपके मामूओं के साथ मिलकर।
जी, बिल्कुल।
अच्छा, वो बच्चे जो आ, अपनी माओं के साथ ज़िंदगी नहीं गुजारते, ज़ाहिर है उनकी ज़िंदगी के अंदर बहुत सारे प्रॉब्लम्स, बहुत सारी मुश्किलात होती हैं, मगर आ, ऐसे बच्चे बहुत प्रिविलेज्ड भी होते हैं क्योंकि आपको एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मोहब्बत मिल रही होती है नानी से। तो कैसा गुजरा बचपन आपका?
अरूज, बचपन तो बहुत अच्छा गुज़रा। लोग कहते हैं कि मैंने जितना सुना है कि बच्चों को मतलब बचपन में पेरेंट्स की बहुत ज़्यादा कमी महसूस होती है। मैं बचपन में बहुत पैम्पर्ड चाइल्ड थी, मतलब सब लोग, मामू लोग भी, नानू भी और फैमिली के दूसरे लोग भी बहुत ज़्यादा प्यार करते थे और मुझे कभी फ़ील नहीं हुआ था कि मेरे पेरेंट्स नहीं हैं या मेरा कोई बहन भाई नहीं है।
हम्म हम्म
जो जो वक्त गुजरता गया, थोड़ी मैं मैच्योर हुई, तब फ़ील हुआ कि नहीं, जो पेरेंट्स के साथ आपका एक लिंक होता है वो दूसरे रिश्तों के साथ उस तरह से नहीं कनेक्ट होता।
हम्म सही।
सब लोग जितना मर्ज़ी आपको प्यार करें, लेकिन एक जो अपने रिश्तों की जो कमी है वो हमेशा रहती है।
सही।
तो
अच्छा, एक आपसे जब मेरी बात हो रही थी तो आपने ये बात भी की थी कि वक्त गुजरने के साथ साथ जो हैं वो लोग भी बदल जाते हैं, तो आपके साथ कैसा हुआ इससे?
जी बिल्कुल। अरूज, वक्त के साथ साथ इस तरह के जब ज़ाहिर है मैं बिल्कुल छोटी थी तो मामू लोगों की शादी नहीं हुई हुई थी, सब साथ थे तो उनका थोड़ा ज़्यादा टेंशन थी।
हम्म हम्म
जब उनकी शादियाँ हुई, उनके अपने बच्चे, फैमिली, फिर वैसा प्यार तो नहीं रहता, ज़ाहिर है कि उनकी भी अटेंशन डाइवर्ट हो जाती है बच्चों के साथ।
हम्म सही।
और मेरी ज़्यादा अटैचमेंट तो मेरी नानों के साथ थी,
जिनका तकरीबन छः साल पहले इंतकाल हो गया।
जी, उनका इंतकाल हुआ है। तो लास्ट टाइम मतलब दो तीन साल वो काफ़ी ज़्यादा बीमार थी और उनको मैंने बहुत ज़्यादा लुक आफ्टर किया और मैं समझती हूँ कि आज मैं जो कुछ भी हूँ उनकी दुआओं की वजह से हूँ। अभी भी मुझे फ़ील होता है कि वो मेरे लिए दुआ कर रही हैं और जहाँ भी किसी भी काम में मुझे सक्सेस मिलती है और मुझे फ़ौरन से फ़ील होता है कि वो मेरे लिए अभी भी दुआ कर रही हैं।
माँ का तो अपने रब का फ़ैसला था कि वो उन्होंने आपको आपसे उनको ले लिया, मगर वालिद साहब जो इस वक्त इस दुनिया में मौजूद हैं मगर उसके बावजूद वो आपके लिए मौजूद नहीं हैं।
जी बिल्कुल।
ऐसे बहुत सारे वालिद होंगे जो शायद जिनके बच्चे जो हैं वो आ, रहते हैं आ, हैं इस दुनिया के अंदर, मगर माएँ इंतकाल कर गई हैं, तो वो बाप जो हैं अपने बच्चों को उस तरह से शायद अहमियत नहीं देते और अपनी ज़िंदगी में इस तरह से गुम हो जाते हैं और अपनी खुशियों में इस तरह से लग जाते हैं कि शायद उन्हें अपने बच्चों की परवाह नहीं रहती। ऐसे बापों से और ख़ास तौर पे अपने बाप से आप क्या कहना चाहेंगी?
और उसमें ये कहना चाहूँगी कि पेरेंट्स के लिए तो शायद एक छोटा सा चंद दिन का बच्चा इतनी अहमियत नहीं रखता। अगर दूसरे बच्चे होते हैं तो वो शायद उनको भूल जाते हैं या इग्नोर कर देते हैं, लेकिन एक बच्चे की आइडेंटिटी उनके पेरेंट्स के साथ होती है कि अब कोई पूछता है कि आपकी मदर कहाँ है, मदर कौन है, फादर कौन है, तो फिर मुझे ख़्याल आता है, मैं सोचती हूँ कि मैं किसी को क्या बताऊँ।
हम्म। हम्म।
मतलब शायद वो तो भूल भी गए हों, इतना उनको फ़ील ना होता हो, लेकिन मैं समझती हूँ कि एक बच्चे के लिए अपनी आइडेंटिटी बनाने के लिए पेरेंट्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है।
हम्म। सही।
तो मैं सबसे ये कहना चाहूँगी कि अगर खुदा ना ख़ास्ता, अल्लाह ना करे किसी के साथ ऐसी सिचुएशन हो, तो अपने बच्चों को इस तरह से इग्नोर नहीं करें, उनके साथ इन टच रहें।
हम्म।
ठीक है, अगर आप उनको अपने साथ नहीं रखना चाहते, आपको बोझ लगता है, तो आप नहीं रोज़ सम टाइम ऐसा होता है हमारी सोसाइटी में बेटियां बाज़ औक़ात बोझ समझी जाती हैं।
अपने बच्चे बोझ कैसे हो सकते हैं? हम्म।
मे बी कि मैं बेटा होता तो शायद वो मुझे कभी भी ना मिस करते कि भी मैं इसको अपने पास रखूं।
क्यों?
वैसे उन्होंने कोशिश तो बहुत की थी, वो तो बहुत ज़्यादा मतलब 10-12 साल तक तो उन्होंने बहुत कोशिश की कि मैं इसको अपने पास रखूं, लेकिन कुछ मेरी जो अटैचमेंट थी सबके साथ होगी हुई थी, तो मेरे लिए तो वो सब कुछ जहाँ मैं रह रही थी सब कुछ वही था और इतना प्यार था।
हम्म।
और मैं सोचती थी, एक खौफ भी था कि स्टेप मदर कैसी होंगी, वो मेरे साथ कैसे तरीके से, हाँ जी, कैसा सलूक करेंगे।
सही। कैसा सलूक करें। अच्छा चलें, ये तो आपकी ज़िंदगी का एक पर्सनल रुख है, मगर उसके बाद आपने जिस तरह से पढ़ाई की और आपने फिर अ, दो एमएस करने के साथ साथ आपने अब लॉ कर रही हैं, अभी आपके अभी आने सेकेंड ईयर के पेपर्स भी हैं और साथ ही साथ आपने ये हुनर भी सीखा।
जी, सेकंड ईयर जी।
इस वक्त अगर हम दिखा सकते हैं तो इस वक्त यहाँ पे जो फूलों का और और पता नहीं कौन कौन से आपने कोर्सेज़ किए, तो ये कैसे आपके ज़हन में आया कि आपको ये भी करना चाहिए?
और उस पढ़ाई का जहाँ तक ताल्लुक़ है तो मेरी नानो पढ़ी लिखी तो नहीं थी, लेकिन उनको इस बात का शऊर ज़रूर था कि तालीम कितनी ज़रूरी है।
हम्म। हम्म।
मैं बहुत छोटी सी थी तो पाँच छः साल जब मैं स्कूल में एडमिशन हुआ तो उन्होंने कहना शुरू कर दिया कि फ़राह तुम्हारे पेरेंट्स नहीं हैं, मेरी ज़िंदगी का कोई पता नहीं मैं कल को दुनिया में हूँ या नहीं, और बाकी लोग तुम्हारे साथ कैसा सलूक करें, तुम्हें इतना पढ़ना है, इतना स्ट्रॉन्ग बनना है कि तुम्हें किसी के आगे हाथ ना फैलाना पड़े।
सही।
और ये बात बचपन से बड़े होने तक मेरे माइंड में ऐसी स्टिक कर गई थी कि वो आज तक पढ़ाई का शौक़ ख़त्म नहीं हुआ।
ख़त्म ही नहीं हो रहा। <laughs> और सबसे अच्छी बात है कि जब आपकी ज़िंदगी के अंदर इतनी मुश्किलात, इतनी परेशानियाँ, इतनी टेंशन्स और ज़रा डिफरेंट सी ज़िंदगी आपकी होती है, उसका फिर रिवॉर्ड अल्लाह की ज़ात ज़रूर देती है। और रिवॉर्ड इनको इस सूरत में मिला कि अल्लाह ने इनको इतना अच्छा हस्बैंड दिया कि वो इतने सपोर्टिव हैं और इतना ख्याल रखते हैं और इनकी पढ़ाई में भी इनको बहुत सपोर्ट करते हैं और जो ही करना चाहती हैं उसको उनको अलाउ करते हैं।
बिल्कुल।
उनको कुछ कहना चाहेंगी जिस तरह से उन्होंने आपको सपोर्ट किया?
जी रोज़ मैं बिल्कुल पाँच साल, सितंबर में पाँच साल हो जाएंगे।
कितना अरसा हुआ शादी को? अच्छा, पाँच साल, माशाल्लाह, ठीक है। तो क्या उनको आप?
अ, कि उन्होंने मुझे इतना प्यार दिया, इतना प्यार दिया कि शायद सारी ज़िंदगी जो मुझे कमी फ़ील होती थी वो कमी पूरी कर दी। और इतना अरसा मतलब पाँच साल में मैंने कभी फ़ील नहीं किया कि मेरे पेरेंट्स नहीं हैं। उन्होंने कभी मुझे किसी बात की वजह से मतलब डिस्टर्ब नहीं किया, परेशान नहीं किया और इतना ख़्याल रखते हैं, मेरी हर ज़रूरत पूरी करते हैं। तो मैं उनसे यही कहना चाहूँगी कि मैं उनसे बहुत प्यार करती हूँ और वो दुनिया के सबसे अच्छे हस्बैंड हैं।
Oh, that's so sweet, and I'm sure he's a lucky one क्योंकि uh, आजकल you are a lucky one इसलिए क्योंकि आजकल के दौर में अच्छा मियाँ मिलना ज़रा मुश्किल होता है, अच्छी बीवी मिलना भी एब्सोल्युटली बहुत बहुत ज़्यादा मुश्किल है, इसलिए क्योंकि
I am lucky one. जी बिल्कुल, अच्छी बीवी भी मुश्किल है <laughs> क्योंकि मैं भी उनसे बहुत प्यार करती हूँ, उनकी बहुत केयर करती हूँ, बिल्कुल एक बच्चे की तरह।
हाँ।
जैसे एक बच्चे को उसकी मदर पैम्पर करती है, मैं बिल्कुल उसी तरह से उनकी केयर करती हूँ।
अब आप लोगों को मैंने ये बताना है कि आज तो फ़राह से हमने इसलिए ये सारी बातें की ताकि जिस तरह से अच्छे तरीके से मैं उनको जान गई हूँ, उस तरह से मेरी देखने वाली सहेलियाँ भी इन उनको जान जाएं और जानें इनकी शख्सियत के हवाले से, इनकी ज़िंदगी के हवाले से।
और उसमें एक मैसेज सहेलियों के घर वालों को देना चाहूँगी।
अब ये जी ज़रूर <laughs> ज़रूर,
जितनी भी सहेलियाँ उनके घर वाले, चाहे वो बाप हैं, भाई हैं या शौहर हैं या बेटे हैं, मैं उनसे ये कहना चाहूँगी कि अगर आपकी बहन, बीवी या बेटी में कोई टैलेंट है तो उसको सपोर्ट करें, उसको इनकरेज करें।
भाई या बेटे हैं एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली
बहुत सारा टैलेंट सिर्फ इस वजह से रह जाता है कि उनको सपोर्ट नहीं किया जाता, उनके साथ कोऑपरेट नहीं किया जाता, उनको घर से नहीं निकलने दिया जाता। हम घर में रहकर भी बहुत कुछ कर सकते हैं और I think कि आपको अपनी बहनों बेटियों पर ट्रस्ट करना चाहिए, उनको कॉन्फिडेंस दें कि वो कुछ करें और आगे बढ़ें।
वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि हमारे मुल्क को आगे बढ़ाना है इवन हमारी औरतों ने जो बच्चे पालती हैं, जो घरों को चलाती हैं।
बिल्कुल। जी बिल्कुल, बिल्कुल।
और मैं ये बताती चलूँ कि ये जो खूबसूरत और प्यारी प्यारी चीज़ें आज आप देख रहे हैं, ये बनी हुई चीज़ें ये इन्होंने बनाई हैं Farah Ramzan ने, और इंशाअल्लाह बहुत जल्द जो है हम अपने इस प्रोग्राम में इनको बुलाएंगे और ये मेरी देखने वाली तमाम सहेलियों को इस वक्त जो ये खूबसूरत सी यहाँ पे चीज़ें यहाँ पड़ी हुई हैं और ये बास्केट फूलों की और बहुत सारी और चीज़ें यहाँ पर हैं डिफरेंट किस्म की, वो आपको ज़रूर सिखा बनाना सिखाएंगे और इंशाअल्लाह आप लोग सीखेंगे। और जैसा कि आपने गुजारिश की है उनके हस्बैंड से, तो प्लीज़ अपनी बीवियों के ऊपर ट्रस्ट कीजिए, उन्हें कॉन्फिडेंस दें ताकि वो अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ सकें और तब वो तरक्की कर सकें और कर सकें और शाना बशाना आपके चल सकें। That's very very important. यहाँ पे हम रुकेंगे, ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद हमारे गेस्ट से मुलाकात होगी। मगर ब्रेक पे जाने से पहले ये बताना चाहेंगे कि ये हैं जी आज से हमारी एक और सहेली जो हमारा A plus क्लब है और सहेली क्लब है, उसके अंदर इनका एडिशन हो गया है और अगर आप चाहते हैं कि आप भी यहाँ पर आके अपनी ज़िंदगी का, की कहानी मुझसे शेयर करें तो आपको सिर्फ एक काम करना है, या तो आप मुझे कॉल करें या फिर आपको लेटर लिखना है मुझे और आपने भेजना है हमारे एड्रेस के ऊपर, ताकि आने वाले वक्त में आप भी यहाँ पर आकर बैठें और मुझसे अपनी ज़िंदगी की कहानी शेयर करें। यहाँ पे हम ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद हमारे एक बहुत ही ज़बरदस्त गेस्ट हैं, who is a star maker, उनसे मुलाकात होगी और बातें होंगी बहुत सी आफ्टर द ब्रेक.